हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 5.3 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं क्या है। List the outcomes you can see in these experiment. यहाँ पे हमारे पास दो एक्सपेरिमेंट गिवन है, इनके आउटकम्स बताने हैं क्या क्या पॉसिबल हो सकते हैं। आउटकम्स का मतलब होता है कि वैल्यू जो जो पॉसिबल हो सकती हैं, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले क्या है ए के अंदर, स्पिनिंग ए व्हील। यहाँ पे एक व्हील गिवन है, इस पे एक मार्क दिया है और इसके अंदर A B C D A इस तरीके से हमें सेक्टर बना रखे हैं थोड़े थोड़े। तो यहाँ पे हमने ये बताना है कि अगर हम इस व्हील के को रोटेट करते हैं तो ये मार्क किस किस पे रुक सकता है, तो किस किस के अंदर हो सकता है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, टोटल हमारे लेटर्स क्या हैं, ए बी सी और डी, चार ही लेटर हैं। आउटकम का मतलब है कौन कौन सी वैल्यू आ सकती है हमारी, तो चार लेटर हैं तो चारों लेटर्स में से एक वैल्यू आएगी। यहाँ पे दो बार ए है, दो बार ए नहीं लेना है, एक बार ही लेना है, ठीक है। इस पे आ जाएगी तब भी ए बोला जाएगा, इस पे आ जाएगी तब भी ए बोलेंगे हम। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, there are four letters A B C D, so outcomes, outcomes मतलब वैल्यू कौन कौन सी आ सकती है, वो कितनी हो जाएंगी हमारी, आर फोर। तो आउटकम्स भी क्या पॉसिबल है हमारी, फोर पॉसिबल है, ए बी सी डी में से ही कोई वैल्यू आएगी, ठीक है। नेक्स्ट है टॉसिंग टू कॉइन्स टुगेदर। अगर दो कॉइन को इकट्ठा उछाला जाता है, टॉस किया जाता है। अगर एक सिंगल कॉइन हो, सिंगल कॉइन जैसे हम मैच वगैरह खेलते हैं तो टॉस करते हैं, तो उसमें एक साइड क्या होता है हेड, एक साइड होता है टेल। तो अगर मान लिया एक कॉइन को अगर हम, हम उछालते हैं तो हमारे पास आउटकम्स कितनी हो सकती हैं, दो, या तो हेड आएगा या टेल आएगा। अब उसने क्या कहा है, दो कॉइन्स हैं, एक कॉइन ये है, एक कॉइन ये है, दो कॉइन्स को उछालते हैं तो दो कॉइन्स को इकट्ठा उछाला तो क्या क्या आ सकता है, इस पे भी हेड, इस पे भी हेड आ गया, एक तो ये आ सकता है, इस पे टेल, इस पे टेल ये भी आ सकता है, इस पे हेड, इस पे टेल ये भी आ सकता है, हेड टेल, या फिर इस पे टेल, इस पे हेड ये भी आ सकता है। तो इन चार के अलावा कोई भी आउटकम पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टोटल आउटकम, टोटल आउटकम्स जो हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे, फोर। और वैसे फॉर्मूला भी होता है इसका निकालने का, टू की पावर एन। अब यहाँ पे कॉइन कितने हैं, टू, तो एन की जगह टू रख देंगे, टू की पावर टू कितना आ गया, टू टू जा फोर, टू मल्टीप्लाई टू, टू टू जा फोर। अगर मान लिया थ्री कॉइन होते तो कितना हो जाता, टू की पावर थ्री कर देते, टू की पावर थ्री, टू थ्री जा सिक्स नहीं लिखना है, इसका मतलब होता है two multiply two multiply two, two two जा फोर, टू जा एट, तो एट पॉसिबल आउटकम्स हो जाते हैं अगर हम थ्री कॉइन्स को उछालते तो। I hope ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर हो गई है कि आउटकम्स कैसे निकलेंगी। नेक्स्ट देखते हैं अपना question number second.
क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर क्या गिवन है, when a die is thrown. Die मतलब लूडो खेलते हैं सभी, उसके अंदर डाई होती है, उस पर मार्किंग होती है, नंबर होते हैं वन से लेके सिक्स तक। List the outcome of an event of getting, outcome बताने हैं कौन कौन से हो सकते हैं हमारे। ए प्राइम नंबर, कि एक प्राइम नंबर आए तो कौन कौन से आउटकम होंगे। नॉट ए प्राइम नंबर, एक प्राइम नंबर नहीं आए तो कौन कौन से आउटकम होंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले इस पार्ट को देखते हैं। फर्स्ट पार्ट जो है हमारा क्या है, टोटल जो नंबर होते हैं उस पर क्या होते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। अब इनके अंदर से प्राइम नंबर कौन कौन से हैं वो लिख देंगे। Outcome of prime number, outcome of prime number. Prime number के अंदर कौन कौन सी वैल्यू आ सकती हैं, two three and five. Two three and five ही हमारे प्राइम नंबर हैं, तो इन्हीं में से कोई वैल्यू आएगी तभी हम उनको प्राइम नंबर बोलेंगे। नॉट ए प्राइम नंबर की क्या होगी, outcome of not prime number क्या हो जाएंगे, टू थ्री फाइव क्या है, प्राइम नंबर है, तो इनको दूस-, इनसे दूसरे क्या हो जाएंगे हमारे, वन टू ओ वन फोर और सिक्स क्या हो जाएंगे, नॉन प्राइम। तो one six and four, one four and six लिख लो, वन सिक्स एंड फोर कोई भी लिख लो। तो ये क्या हो जाएगी, नॉट ए प्राइम नंबर के आउटकम। नेक्स्ट बात करते हैं हम सेकंड पार्ट की। सेकंड पार्ट के अंदर क्या पूछा है, a number greater than five, पांच से बड़ा नंबर, पांच से बड़े नंबर कितने हैं, ओनली वन है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, outcome of number greater than five, greater than five क्या हो जाएगा, इज सिक्स। अकेला एक आउटकम होगा और वो क्या होगा, सिक्स होगा। A number not greater than five मतलब फाइव से बड़ा नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा देखेंगे, outcome of number not greater than five, greater than five, तो क्या हो सकते हैं, वन टू थ्री फोर, ये सारे वैल्यू होगी, फाइव भी होगा क्योंकि फाइव फाइव से ग्रेटर थोड़ी ना है। तो हमने ये पूछा था कि पाँच से बड़ा नहीं होना चाहिए, तो पाँच या पाँच से कम हो सकते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, ये, ये वैल्यू आ सकती है हमारी। तो आउटकम्स हो जाएंगी हमारी, आउटकम्स जो हैं number not greater than five की क्या आ जाएंगी, वन टू थ्री फोर और फाइव। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया। कोई डाउट आता है तो कमेंट करें, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट देखते हैं अपना question number third. Question number third के अंदर क्या पूछा है उसने, find the probability of the pointer stopping on D. अगर ये पॉइंटर हमारा डी के ऊपर रखता है तो उसके रुकने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं सबसे पहले फर्स्ट पार्ट के अंदर टोटल पॉइंटर्स कितने आएंगे, टोटल pointers are, देखो कितनी जगह रुक सकता है, इस पे भी रुक सकता है, इस पे भी, इस पे भी, इस पे भी और इस पे भी। टोटल पॉइंटर कितने हो गए हमारे, 5। तो टोटल पॉइंटर्स आर 5। कौन कौन से हैं हमारे, ए, ए, बी, सी, डी, इन पांचों में से किसी पे रुक सकता है। और हमने किसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है, डी की। डी कितने टाइम से इस पे, एक बार है, तो यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ऑफ डी पॉइंटर क्या हो जाएगी हमारी, एक बार है तो एक अपॉन में टोटल पॉइंटर्स कितने हैं, 5, तो वन बाई फाइव हो जाएगी। ठीक है, अगर सिमिलरली अगर मुझसे पूछ लेता कि ए पॉइंटर की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, अब ए पॉइंटर देखो कितने हैं, 1 और 2, तो यहाँ पे 2 अपॉन में टोटल पॉइंटर कितने हैं, 5, तो टू बाई फाइव ये हो जाएगी प्रोबेबिलिटी ऑफ ए, ए की। आपको समझ में आ गई होगी ये चीज़। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन क्या है बी पार्ट के अंदर, probability of getting an ace from a well shuffled deck of 52 playing cards. Ace का मतलब होता है हमारा इक्का, ये होता है हमारा एस। एस जो होते हैं हमारी इस डेक के अंदर 4 होते हैं, देखो ये 4 है हमारे। अगर इसको मैं क्या कर दूं, वेल सफल्ड कर दूं, मतलब इनको मिक्स कर दूं, और फिर क्या करूं मैं इसमें से क्या करता हूं, ये निकालता हूं, मान लिया एस निकालता हूं। एस कितने हैं, चारों में से कोई भी निकल सकता है। तो हमारे पास टोटल एस डेक के अंदर क्या है, हमारे बी पार्ट के अंदर देखेंगे, टोटल एस इन डेक जो है हमारे कितने हो जाएंगे, वो 4 हो जाएंगे। और टोटल कार्ड्स की अगर बात करें हम, टोटल कार्ड्स हमारे 52। ठीक है, तो हमने प्रोबेबिलिटी ऑफ एस निकालनी है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ एस क्या हो जाएगी, टोटल कार्ड जो एस है वो कितने हैं, 4 अपॉन में टोटल कार्ड क्या है 52, तो 4 अपॉन में 52, 4 से डिवाइड करेंगे, 4 वन जा 4, 4 से डिवाइड किया तो यहाँ पे क्या आ गया 13, तो 1/13 प्रोबेबिलिटी हो जाएगी हमारी किसकी, एस की। थर्ड पार्ट के अंदर क्या बोला है, probability of getting an a red apple. यहाँ पे हमें गिवन है, इसके अंदर एप्पल्स देखो ग्रीन है, रेड है, red red green red green. एक बॉक्स है मान लिया, उसके अंदर टोटल एप्पल्स क्या है, 1 2 3 4 5 6 और 7। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे सबसे पहले, टोटल एप्पल्स क्या है हमारी, टोटल एप्पल्स है हमारे पास 7। उसके बाद रेड एप्पल की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो रेड एप्पल्स कितनी है हमारी, रेड एप्पल्स जो हैं वो क्या है हमारे पास 4 है, 1 2 3 और 4 एप्पल्स। तो हमने प्रोबेबिलिटी ऑफ रेड एप्पल निकालनी है, तो क्या होगा, रेड एप्पल्स कितनी है 4, अपॉन में टोटल कितने में से निकलेंगी 7 में से, तो 4/7 प्रोबेबिलिटी हो जाएगी हमारी probability of a red apple. Similarly अगर मान लिया ग्रीन की निकालनी होती तो ग्रीन एप्पल्स क्या है, 1 2 3, 3 एप्पल्स हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, probability of green 3/7 हो जाती है। आई होप ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। कोई डाउट आता है तो कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you students for watching this video. Thanks.